हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. और आज की इस वीडियो में हम लोग Class 6 का सिक्स गणित राजकीय प्रकाशन से पहला चैप्टर हमारा क्या है बच्चों, प्राकृतिक संख्याएं हैं। क्या है? प्राकृतिक संख्याएं। तो प्राकृतिक संख्याएं जानने से पहले जो हमारा चैप्टर का नाम दिया है उसके बारे में आइए हम लोग जान लेते हैं। प्राकृतिक संख्या क्या होती है, इसमें आप देख रहे हैं प्राकृतिक संख्याएं दो शब्द, दो शब्दों से मिलकर बना है, एक प्राकृतिक और दूसरा संख्याएं से। तो आइए हम लोग जान लेते हैं प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। डियर बच्चों, हम लोग जानते हैं प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है। तो प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, गिनती की संख्याओं को, किसको, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप लोग देखना चाहोगे तो जैसे गिनने के लिए, जैसे हमारे पास मार्कर है, इसको क्या है, यह एक मार्कर है। इसको किसके माध्यम से हमें पता चला, गिनती के माध्यम से। एक, एक मार्कर है। अब इसका देख सकते हैं क्या है, यह इसका कैप है। तो यह एक और दो, यह हमें कैसे पता चला, संख्याओं के माध्यम से। तो प्राकृतिक संख्या हमारी क्या हुई, गिनती की संख्याओं को हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्या कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, डैश डैश, इनफाइनाइट। प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, अनंत तक होती हैं। फिर इसी में हमारा दूसरा आता है कि प्राकृतिक संख्या तो हम लोग जान गए, अब लोग जानते हैं संख्या किसे कहते हैं। क्या प्यारे बच्चों, संख्या किसे कहते हैं? तो संख्या कितनी वस्तुओं का, जैसे हमारा क्या है, ये मार्कर है, तो कितना मार्कर है, एक मार्कर है, एक कैप है, तो कितने वस्तुओं का जिससे हमें बोध हो वह क्या कहलाता है, संख्या कहलाता है। जैसे हमारे पास मार्कर है, यह कितना मार्कर है, एक मार्कर है। अगर इसको हम हटा दें, यहाँ पर नीचे गिरा दें, तो हमारे हाथ में कोई मार्कर है नहीं है। क्या कहेंगे, हमारे हाथ में कोई मार्कर संख्या है नहीं। तो हमारा संख्या क्या है, कितनी वस्तुओं का बोध हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, संख्या कहते हैं। संख्या एग्जाम्पल में जैसे जीरो है, एक है, दो है, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, यह हमारा क्या है, संख्या है। फिर इसी में आगे हम लोग अध्ययन करते हैं कि संख्यांक क्या होता है। हमने तो जान लिया संख्या क्या होती है, अब संख्यांक क्या होता है। संख्यांक के बारे में जानने के लिए हम लोग जानते हैं संख्याओं को जिन संकेतों द्वारा क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं।
संख्याओं को जिन संकेतों द्वारा व्यक्त करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? संख्यांक कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, तेईस है। क्या लिखा है प्यारे बच्चों? तेईस लिखा है। तेईस लिखा है तो तेईस को जिन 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 संख्याओं के द्वारा हमने लिखा है उसको क्या कहते हैं? संख्या। तेईस को लिखा है, तेईस कितनी संख्या? दो से, और किससे मिलकर बना है? तीन से। फिर सत्ताईस है, सत्ताईस किन संख्याओं से मिलकर बना है? दो और सात से। और एक एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, निन्यानवे। निन्यानवे किन संख्याओं से मिलकर बना है? नौ नौ से। फिर एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, नौ सौ निन्यानवे। नौ सौ निन्यानवे किन किन संख्याओं से मिलकर बना है? नौ से, नौ से और क्या? नौ से। तो प्यारे बच्चों, आप लोगों को समझ में आ गया होगा संख्यांक क्या होता है। संख्याओं को जिन संकेतों द्वारा व्यक्त किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? संख्यांक कहते हैं। फिर अगला हमारा आता है आरोही क्रम क्या है। आरोही क्रम क्या है? आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, आप लोग जानते हैं आरोही क्रम। आरोही क्रम बढ़ते हुए क्रम को किसके रूप में? बढ़ते हुए क्रम के रूप में लिखना ही क्या कहलाता है? आरोही क्रम में लिखा, आरोही क्रम कहलाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल दिया है। आइए हम लोग इसको एक आरोही क्रम में लिखकर क्या करते हैं, देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं आरोही क्रम। किसमें लिखेंगे प्यारे बच्चों? आरोही क्रम। आरोही क्रम क्या है? आरोही क्रम में क्या है? बढ़ते हुए क्रम। बढ़ना, एक के बाद क्या आता है? दो आता है। दो के बाद क्या आता है? तीन आता है। तीन के बाद क्या आता है? चार आता है। चार के बाद क्या आता है? पांच आता है। तो यही हमारा है बढ़ते हुए क्रम। बढ़ते हुए क्रम में तो सबसे पहले क्या आएगा? एक आएगा। फिर कितना आएगा? तीन आएगा। फिर कितना आएगा? पांच आएगा। फिर कितना आएगा? आठ आएगा। यही हमारा क्या है? आरोही क्रम है। क्या है प्यारे बच्चों? आरोही क्रम है। फिर इसी में अगला हम अध्ययन करेंगे अवरोही क्रम क्या होता है। आरोही आपने जान लिया, बढ़ते हुए क्रम में लिखना क्या कहलाता है? आरोही कहलाता है। और अवरोही क्या? घटते हुए क्रम में लिखना, घटते हुए क्रम। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम लोग जानते हैं कि जैसे यहाँ पर दिया है पाँच दिया है, तीन दिया है, आठ दिया है और एक दिया है। अब कह रहा है इसको अवरोही में लिखना। आइए हम लोग देख लेते हैं एक एग्जाम्पल के द्वारा। अवरोही क्रम, अवरोही क्रम में क्या है, जहां पर हम घटते हुए क्रम में लिखे। घटते हुए क्रम में मतलब सबसे पहले हमें बड़ी संख्या लिखना है, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी। यह हमारा कौन सा क्रम हो जाएगा?
घटता हुआ क्रम हो जाएगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या क्या है, आठ है, फिर इसके बाद क्या है, पाँच है, फिर इसके बाद क्या है, तीन है, फिर इसके बाद क्या है, एक है। यही हमारा क्या है, घटता हुआ क्रम। आठ के बाद पाँच आता है, पाँच के बाद तीन आता है और तीन के बाद क्या आता है, एक आता है। तो प्यारे बच्चों आपको अवरोही और आरोही समझ में काफ़ी अच्छा से आ गया होगा। फिर हम लोग चलते हैं कि सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या क्या है। क्या प्यारे बच्चों कि सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या क्या है, उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी। जैसे आप लोग जानते हैं कि हमसे कहा जाता है कि सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, फिर इसके बाद सबसे छोटी संख्या क्या होती है। तो यहाँ पर आपको एक कंडीशन दिया जाएगा कि दिया जाएगा कि एक अंक, क्या प्यारे बच्चों, एक अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या है, एक अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या है। तो आप लोग जानते होंगे एक अंक की सबसे बड़ी संख्या कितना होता है, नौ होता है। क्या होता है, नौ होता है। और इसी में आपसे अगर कोई पूछ ले एक अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, एक अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, तो आपको पता होगा एक अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, एक होता है। क्या होता है, एक होता है। अब अगर कोई आपसे कोई पूछ ले कि दो अंकों की सबसे बड़ी, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, तो आप लोग बता सकते हैं दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, निन्यानवे होती है। क्या होती है, निन्यानवे होती है। और दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, दस होता है। क्या होता है, दस होता है। तो डियर स्टूडेंट, तो प्यारे बच्चों, आप लोग अपने कॉपी में लिख लीजिए, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या निन्यानवे होता है और दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होता है, दस होता है। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना होता है, नौ सौ निन्यानवे होता है। और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कितना होता है, सौ होता है। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होता है, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे होता है। और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कितना होता है, एक हजार होता है। तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने जान लिया सबसे बड़ी संख्या क्या होती है और सबसे छोटी संख्या क्या होती है। तो अगला हमारा, अगला हमारा है कि अस्थानी मान क्या होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा अस्थानी मान, तो हमारे Class 6 में अस्थानी मान को हम लोग हल करेंगे। अस्थानी मान का परिभाषा क्या होता है, किसी संख्या में प्रत्येक स्थान के संगत अंक का मान।
संगत अंक, संगत मतलब उसके साथ के अंक का मान क्या कहला, मान अलग अलग होता है। संगत अंक का मान अलग अलग होता है, इसे अंक का क्या कहते हैं हम लोग, स्थानीय मान कहते हैं। आइए प्यारे बच्चों, हम लोग एक उदाहरण के माध्यम से स्थानीय मान को क्या कर लेते हैं, अध्ययन कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप इसको पूरे अपने चैप्टर जो आपका बताया गया चैप्टर में, इन सब चैप्टर को काफ़ी अच्छी तरह से आप लोग लिख लीजिए। हमारा जो Class 6 का सिलेबस है वह अब स्टार्ट हो गया। आपको डेली टू डेली वीडियो आपको मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए। और कोई भी डाउट होता है तो व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहां पर आप अपना डाउट को क्लियर कर सकते हैं। आपके यहाँ के सारे फैकल्टीज आपको अगर फिजिक्स का कोई भी प्रॉब्लम होगा तो फिजिक्स सर आपसे पढ़ाएंगे, केमिस्ट्री का कोई प्रॉब्लम होगा तो केमिस्ट्री का सर आपको बताएंगे, फिर अगर मैथ से प्रॉब्लम होगा तो मैथ को हम आपको सॉल्व कराएंगे। आइए हम लोग जान लेते हैं स्थानीय मान क्या करा, संगत अंक का मान। तो आइए हम लोग एक उदाहरण के माध्यम से हम लोग समझ लेते हैं कि स्थानीय मान क्या होता है। तो स्थानीय मान क्या होता है प्यारे बच्चों? तो प्यारे बच्चों, जो हमारा स्थानीय मान है, स्थानीय मान के बारे में आइए हम लोग जान लेते हैं। स्थानीय मान जैसे यहाँ पर 1442 दे दिया है, कितना दे दिया है, 1442। तो स्थानीय मान का परिभाषा हम लोग जाने थे, अलग अलग मान क्या होता है, हर संख्या का एक अलग अलग मान होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्थानीय मान कहते हैं। जैसे यहाँ पर हमारा 1442 दिया हुआ है, 1442 में तो दो क्या है, इकाई का अंक है, चार क्या है, दहाई का अंक है, फिर चार क्या है, सैकड़ा का अंक है, फिर एक क्या है, हजार का है। तो यहाँ पर यह कैसे मिलकर बना है, एक हजार प्लस चार सौ, फिर कितने से, चालीस से, फिर कितना, दो। इन दो चारों को अगर आपस में जोड़ दिया जाए तो हमें कितना मिलता है, चौदह सौ बयालीस मिलता है। कितना मिलता है, चौदह सौ बयालीस। तो हमारा जो स्थानीय मान होता है वह अलग अलग मान होता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्थानीय मान बोलते हैं। आइए हम एक और एग्जाम्पल के द्वारा हम लोग समझ लेते हैं। पंद्रह सौ एक हजार पाँच सौ बयालीस यह कैसे मिलकर बना है, सबसे पहले एक हजार प्लस पाँच सौ प्लस चालीस प्लस दो, इनसे मिलकर क्या बना है, एक हजार पाँच सौ बयालीस। यही हमारा क्या है, स्थानीय मान है। अगर इन चारों को हम लोग आपस में जोड़ देंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, पंद्रह सौ बयालीस मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा, पंद्रह सौ बयालीस मिल जाएगा। तो प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा बेसिक्स था अभ्यास एक दशमलव एक के लिए हम लोगों ने पढ़ लिया। अब अभ्यास अपना एक दशमलव एक जो है हम लोग उसको अगली वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो प्यारे बच्चों, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।